क्लास टेंथ बच्चे, पहले मैंने आपको जेनेटिक्स के बारे में बताया था कि जेनेटिक्स क्या होती है, वेरिएशंस क्या होती है, हेरिडिटी क्या होती है। हेरिडिटी क्या थी, जो आपके करैक्टर्स ट्रांसमिट होते हैं पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में जो भी करैक्टर ट्रांसमिट होते हैं उनको हम हेरिडिटी बोलते हैं। तो आपका नेक्स्ट टॉपिक है इनहेरिटेड ट्रेट। इस, इसको पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एक्वायर्ड ट्रेट्स क्या होती हैं। बच्चे टू टाइप्स की ट्रेट्स होती हैं, एक्वायर्ड और इनहेरिटेड। एक्वायर्ड का मीनिंग होता है जो आपने अपने बर्थ के बाद एक्वायर की हैं। जैसे आपका बर्थ होता है बच्चे, आप खाना आपको नहीं खाना आता, आप स्टार्टिंग से ही आपको ना तो आपके शूज़ के लेस बांधने आते हैं, ना आपको कोई काम करना आता है, जो आप बर्थ के बाद एक्वायर करते हो। अगर आपको कोई खाना खाना सिखाएगा या फिर आपको शूज़ के लेस बांधना सिखाएगा तो तभी आएंगे आपके पास, तो उसको आप बोलते हो एक्वायर्ड ट्रेट है। इनहेरिटेड ट्रेट वो होती है जो आपको अपने पेरेंट्स से मिलती है। जैसे आपका आई का कलर कौन सा है, आपके हेयर का कलर हो गया, आपकी हाइट हो गई, ये क्या इनहेरिटेड है, जो आपके पेरेंट्स से ऑफ स्प्रिंग में जो चीज़ ट्रांसफ़र होती है। तो बच्चे ये ट्रेट का क्या मीनिंग होता है? ट्रेट का मीनिंग है करेक्टर की फॉर्म होती है। करेक्टर की फॉर्म है बच्चे, जैसे कि करेक्टर है, करेक्टर होता है जैसे हाइट, हाइट होगी आपकी, ये एक करेक्टर है, आई कलर ये एक करेक्टर है। बट हाइट, हाइट भी तो टू टाइप्स की होती हैं, लॉन्ग और शॉर्ट, ठीक है। तो जो लॉन्ग और शॉर्ट है वो ट्रेट है, जो उसका करेक्टर क्या है, जैसे आई कलर, आई कलर क्या है करेक्टर, उसका कलर जो जैसे ब्लैक, ब्लू, ब्राउन आइज होगी, ये क्या है ट्रेट। इनहेरिटेड ट्रेट कौन सी होती हैं जो आपके पेरेंट्स से आप में ऑफ स्प्रिंग में इनहेरिट होती हैं, मीन्स ट्रांसफ़र होती हैं, उनको हम इनहेरिटेड ट्रेट कहते हैं। यहाँ पर आपको दो टाइप की ट्रेट को एक्सप्लेन किया गया है। देखो ईयर लोब, ईयर लोब क्या लिखा है, observe the ear lobe of your classmate. क्या लिखा है कि अपने जो क्लासमेट हैं बच्चे आपके साथ स्टूडेंट्स हैं उनकी ईयर लोब को आप ऑब्जर्व करोगे। ये ईयर लोब बनाई गई हैं, ठीक है, आप अपनी भी ऑब्जर्व कर सकते हो। There are two types, two types की ईयर लोब्स होती हैं, एक होती हैं अटैच एंड एक होती हैं फ्री। ये बच्चे फ्री हैं ईयर लोब, ये हैं अटैच ईयर लोब। तो मेजॉरिटी जो होती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे बच्चे, उनकी फ्री ईयर लोब होगी, अटैच्ड ईयर लोब बहुत कम स्टूडेंट्स में पाई जाएगी। इसका क्या कारण है? इसका ये कारण है, रीज़न ये है बच्चे कि जो अटैच्ड ईयर लोब है वो रिसेसिव ट्रेट है। रिसेसिव का मीनिंग है जो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता। फ्री ईयर लोब वो होती है जो डोमिनेंट ट्रेट है, जो अपने आप को एक्सप्रेस करती है। तो सबसे ज़्यादा ट्रेट आपको फ्री मिलेगी, सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स फ्री ईयर लोब के होंगे, बहुत कम होंगे जिनके पास अटैच ईयर लोब होगी। अब ये बच्चे क्रॉस करवाया गया है, जो डोमिनेंट चीज़ होती है उसको आप बड़ी कैपिटल से लिखते हो और जो रिसेसिव होती है उसको आप छोटी ई से। तो इनके बीच में क्रॉस करवाया गया, इनके पहले इनकी सेपरेशन हुई, गमीट्स बनाए गए, छोटी ई बड़ी ई, बड़ी ई छोटी ई।
जब इनके बीच क्रॉस करवाया गया ई को, बड़ी ई को छोटी ई से करवाया, बड़ी ई को बड़ी ई से करवाया, छोटी ई को बड़ी से और छोटी ई को छोटी से, तो आपने देखा कि ये जो अगर दो बड़ी ई आती हैं तो तभी फ्री बनेगी, ऐसे आती है तभी भी फ्री बनेगी, ऐसे आती है तभी फ्री बनेगी। अगर दोनों छोटी आती हैं, स्मॉल लेटर्स आते हैं, तो वो अटैच्ड बनेगी, उसका अटैच्ड होगा। तो इसमें बच्चे जो रेशो आ रही है वो क्या आ रही है, थ्री रेशो वन। तो आप देख रहे हो कि फ्री की जो मेजॉरिटी है वो ज़्यादा है और अटैच्ड कम है। तो डोमिनेंट कौन सा करेक्टर है, फ्री, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चे टंग रोलिंग। टंग रोलिंग का क्या मीनिंग है, some persons have the ability to roll their tongue like a tube while others can not. आप ट्राई करके देख सकते हो बच्चे, बहुत पर्सन्स होते हैं जिनके पास ये एबिलिटी होती है कि वो अपनी टंग को, अपनी जीभ को रोल कर सकते हैं ट्यूब की तरह, वाइल अदर्स कांट, और कुछ लोग नहीं कर सकते। तो ये बच्चे आपके पास दिखाया गया है, ये क्या है, टंग रोलिंग है, रोलर टंग है। इसमें क्या करा है, टंग को रोल करके दिखाया गया है। तो नेक्स्ट लाइन है, this roller and non roller trait can be observed in your classmate. तो ये भी आप अपनी क्लासमेट के साथ मीन्स उनके देखोगे कि वो रोल कर सकते हैं और नहीं कर सकते। Non roller trait is less common, बहुत कम लोग होंगे जो अपनी टंग को रोल नहीं कर सकते। तो नॉन रोलर ट्रेट है जो वो रिसेसिव है और रोलर क्या है, डोमिनेंट। ये डोमिनेंट है, ये रिसेसिव। सेम वैसे ही इस ईयर लोब की तरह आपने क्रॉस करना है, बट रोलर के लिए आपने बड़ी आर और नॉन रोलर के लिए आपने छोटी आर को यूज़ करना है। जब आप इसका क्रॉस करवाओगे तो आपके पास जो रेशो आएगी बच्चे थ्री रेशो वन आएगी। तो इसमें भी किसकी मेजोरिटी ज़्यादा है, रोलर की, रोलर की ज़्यादा और नॉन रोलर कितनी रेशो आई उसकी, वन। नेक्स्ट है बच्चे आपका टॉपिक है फादर ऑफ जेनेटिक्स। तो जेनेटिक्स मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जेनेटिक्स में हम क्या स्टडी करते हैं, हम स्टडी करते हैं उसके बारे में कि क्या जो आपके करैक्टर्स हैं, मीन्स आप मीन्स आपको जो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में करैक्टर्स ट्रांसमिट होते हैं वो कैसे होते हैं, और जो वेरिएशंस आती हैं, मीन्स एक ही पेरेंट के दो बच्चे हैं, ब्रदर और सिस्टर, उनमें भी वेरिएशंस आती हैं, उसका क्या कारण है, क्या रीज़न है, वो स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट है हमारा, इसके बारे में बच्चे पढ़ेंगे फादर ऑफ जेनेटिक्स। जो फादर था जेनेटिक्स का वो कौन था, किसको बोला गया है, ग्रेगर जोहन मेंडल को। ग्रेगर जोहन मेंडल है बच्चे, वो क्या है, फादर है जेनेटिक्स का। ये उसकी पिक्चर लगाई गई है, आपने याद रखना है। अब इसको फादर क्यों बोला जाता है, क्योंकि बच्चे ये पहला इंसान था, पहला साइंटिस्ट था जिसने करेक्टर की ट्रांसमिशन को देखा था, डिस्कवरी की थी कि एक जनरेशन से ये नेक्स्ट जनरेशन में क्यों पास आउट हो रही हैं। तो मेंडल बच्चे एक छोटे से विलेज में रहता था जिसका नाम था सिलेसियन, और ये जो बच्चे मेंडल था वो बहुत छोटी फैमिली को बिलोंग करता था। फिर क्या करा इसने, ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन के बाद ये प्रीस्ट और मॉन्क बन गया। मॉन्क जो चर्च वगैरह में होते हैं ना, वो बन गया, ठीक है। फिर ये स्टडी करने के लिए वियना गया। कौन सी स्टडी की इसने? साइंस और मैथ की। इसको साइंस और मैथ में बहुत इंटरेस्ट था, ठीक है। ये कुछ करना चाहता था, तो इसने क्या करा, ये ना गार्डन था इसका बहुत बड़ा, उसमें बहुत सारी एक स्टोरी जैसा ही है, बहुत सारी वेजिटेबल्स लगी हुई थी, ठीक है। तो इसने ना एक दिन ऑब्जर्व किया कि जो उसमें पी प्लांट था, तो पी प्लांट को इसने ऑब्जर्व किया, इसने देखा कि ये इसके कितने सारे करेक्टर्स हैं, मीन्स इसके ट्रेट भी कितने हैं, जैसे इसके जो फ्लावर का कलर है वो क्या था, इसने देखा कि जो फ्लावर का कलर है वो वायलेट भी है और वाइट भी है। इसने देखा इसके सीड का कलर भी येलो भी आता है, ग्रीन भी आता है, तो इसने बहुत कुछ देखा इसके बारे। फिर इसने सोचा कि क्यों ना मैं, इसने जनरेशन देखी तो इसने सोचा क्यों ना मैं इसकी स्टडी करूँ। तो इसने क्या करा, इसने क्रॉस दिए और इसने इसके बारे में स्टडी की। तो स्टडी के बारे में देखते हैं हम क्या स्टडी किया था इसने। मेंडल एक्सपेरिमेंटल मटेरियल। अब बच्चे इसने कौन सा प्लांट चूज़ किया, मैंने पहले ही आपको बता दिया, इसने पी प्लांट को चूज़ किया था, गार्डन पी को, एडिबल पी जो भी हम खाते हैं मटर, उसको चूज़ किया। अब आप बायो पढ़ रहे हो तो बच्चे उसके साइंटिफिक नेम आपको लर्न होने चाहिए। तो पी का नाम है पाइसम सैटिवम। इसने एक्सपेरिमेंटल मटेरियल के तौर पे उसको यूज़ किया। अब आप सोचोगे कि इतने वेजिटेबल में इसने सिर्फ पी को ही चूज़ क्यों किया था, क्या रीज़न था उसका बच्चे? उसका रीज़न था कि ईजिली डिटेक्टेबल कंट्रास्टिंग ट्रेट। बच्चे उसके जो ट्रेट थे, जो भी उसके ट्रेट थे, जैसे उसकी सीड शेप का, सीड कलर, जो भी बच्चे सब डिटेक्टेबल थे, मतलब ईजिली पता चल जाते थे। Flower structure that is normally self pollinated, जो बच्चे फ्लावर था उसमें सेल्फ पॉलिनेशन होती थी और क्रॉस पॉलिनेशन भी हम करवा सकते थे, मीन्स उसके लिए कोई पॉलिनेटिंग एजेंट की ज़रूरत नहीं थी अगर हमने सेल्फ पॉलिनेशन करवानी है, दोनों तरह की पॉलिनेशन हो जाती थी। Short life with annual nature, तो बच्चे उसने वो प्लांट चूज़ किया जिसकी शॉर्ट लाइफ स्पेन था। अब शॉर्ट लाइफ स्पेन का होना क्यों ज़रूरी है? हमेशा साइंटिस्ट यही सोचते हैं कि शॉर्ट लाइफ स्पेन वाले प्लांट को ही चूज़ किया जाए अगर प्लांट पे स्टडी हो रही है। इसका रीज़न ये होता है बच्चे कि अगर आप लॉन्ग स्पेन वाले मतलब प्लांट को चूज़ करते हो, जैसे मैं एग्जांपल देती हूँ आपको कि मैंगो है, ठीक है, मैंगो को आप स्टडी कर रहे हो तो बच्चे मैंगो को एक साल या फिर सिक्स मतलब कि काफ़ी टाइम लग जाता है उसका फ्रूट आने में। क्या आप इतना टाइम वेट करोगे? साइंटिस्ट इतना टाइम वेट करेगा कि वो कब एक्सपेरिमेंट उस पर परफॉर्म करेगा? एक जनरेशन को इतना टाइम लगेगा तो बच्चे नेक्स्ट जनरेशन कब आएंगी, कब वो स्टडी करेगा उसके बारे में?
तो इसलिए ये इसने शॉर्ट लाइफ स्पेन वाला प्लांट चूज़ किया। ये इस पर ना बहुत मतलब ईजिली इसके सीड ग्रोन करते हैं, बहुत मतलब बहुत कम टाइम में सब कुछ हो जाता है। Formation of large number of seeds, इसमें बच्चे जो सीड्स होते हैं वो लार्ज नंबर में प्रोड्यूस होते हैं, जो इसके लिए बेनिफिट था। Mendel selected seven character for his experiment. इसने सेवन करेक्टर्स लिए थे एक्सपेरिमेंट। वो करेक्टर्स ये रहे बच्चे, आपने रीड करना है ये टेबल। इसने कौन कौन से करेक्टर लिए थे? सीड शेप, फर्स्ट करेक्टर है seed shape, second seed colour, flower colour, pod shape, pod colour, flower position. अब इन स्टेम हाइट, तो ये है करेक्टर सेवन। इस करेक्टर के टू टू सब के टू टू ट्रेट थे। अब सीड की शेप कैसी हो सकती है? राउंड भी हो सकती है और रिंकल। सीड कलर इसके भी दो ट्रेट हैं, येलो हो सकता है, ग्रीन हो सकता है। फ्लावर कलर वॉयलेट हो सकता है, वाइट हो सकता है। पोड की शेप फुल हो सकती है, कंस्ट्रक्टर। ये आपने रीड करना है। देखो यहाँ लिखा है Mendel selected seven character for his experiment, each character है two contrasting trait, they are given symbol. फिर उन, इन्होंने ना इसने सिंबल दिए, ठीक है। सिंबल कैसे दिए? इसने देखा कि डोमिनेंट है, डोमिनेंट को इसने कैपिटल अल्फ़ाबेट दिया, जिसे टॉलनेस है बच्चे, टॉलनेस ज़्यादा टॉल ही होते हैं प्लांट, ठीक है। तो टॉलनेस वाले को इसने बड़ी टी से लिखा, जब वो क्रॉस करवाएंगे हम तभी इसको यूज़ करेंगे। वाइल the recessive trait, बच्चे जो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता उसको इसने स्मॉल लेटर से लिखा, उस जैसे ड्वार्फनेस है उसको इसने छोटी टी से। ये देखो ये स्टेम हाइट है, टॉल को बड़ी टी, ड्वार्फ को छोटी टी, ऐसे करके इसने लिख दिया, ठीक है। ये जैसे सीड शेप है बच्चे, ये राउंड है, डोमिनेंट ट्रेट है तो इसको हम कैसे लिखेंगे? बड़ी आर, और रिसेसिव ट्रेट है, रिंकल है तो इसको कैसे लिखेंगे? छोटी आर, ठीक है। तो ऐसे इसने सबको लिख दिया, बड़ी अल्फ़ाबेट अकॉर्डिंग मतलब कि स्मॉल अल्फ़ाबेट और कैपिटल अल्फ़ाबेट। तो ये जो बच्चे ये इसने क्रॉस करवाया था, जनरेशन प्रोड्यूस की थी एफ वन जनरेशन और फॉर्मेशन हाइब्रिडाइजेशन और formation of F one generation, ये कैसे प्रोड्यूस हुई, ये क्या हुआ था, क्रॉस कैसे करवाया था, किसके बीच में करवाया था, ये मैं आपको टुमारो करवाऊंगी।